हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? bcom सेमेस्टर 5 ऑनर्स का एग्ज़ाम फिनिश्ड हो चुका है। अब कुछ बच्चे बैक वाले हो सकते हैं, बाकी एग्ज़ाम फिनिश्ड हो चुका है। काफ़ी बच्चे जो ओल्ड स्टूडेंट पढ़ रहे थे, काफ़ी स्टूडेंट की क्वेरी आ रही थी कुछ सब्जेक्ट को लेके, और जितने भी न्यू स्टूडेंट यूट्यूब पे भी पढ़ रहे थे उनकी भी क्वेरी आ रही थी कि सर अब पिछले सेमेस्टर में जो था लास्ट मोमेंट पे फिर थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी कि जल्दी जल्दी सिलेबस ख़त्म करो, जल्दी जल्दी करना है, ये करना है, ऐसे करना है। तो हालांकि ये प्रोग्राम वालों के तो अभी 23-24 को एग्ज़ाम है लास्ट, 22-23 को, तो ये सभी के लिए वैसे है, ये सिर्फ सेमेस्टर 5 के लिए वीडियो है, ठीक है। मैं जो बात कर रहा हूँ ना, मैं बात कर रहा हूँ सर जो बच्चे एग्ज़ाम दे रहे थे bcom, चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, और ये जो बच्चे अब पहुंच गए हैं semester 6 में। अब देखिए आप सभी को ना मुझे du के पूरी प्रोसेस को बताने की कोई ज़रूरत नहीं है कि du किस तरीके से रिजल्ट देता है, du किस तरीके से देता है। पहले सेमेस्टर 1 में रहता था कि सर अभी तो रिजल्ट भी नहीं आया, अभी तो पेपर ही खत्म हुआ, तो अभी हम क्यों क्लासेस ले ले। पहले था आप में, अब तो आपको पता चल गया है कि भाई रिजल्ट ये एग्जाम से 10 दिन पहले देते हैं और पेपर टाइम पे ले लेते हैं और पेपर प्रॉपर पूछ लेते हैं जिसके अंदर बच्चे ने पढ़ा हो चाहे नहीं पढ़ा हो, तो इनका कुछ इस तरीके से सिस्टम रहता है। तो इसमें हम अभी टू बी गोइंग दो बैचेस को लॉन्च कर रहे हैं जो बहुत हाई डिमांडिंग है। एक बैच है हमारा fundamental of investment, F O I, fundamental of investment, ठीक है ना। एक है हमारा gst, that is gst. ये दोनों बैचेस अभी लॉन्च हो रहा है और जो बच्चे अभी स्टार्ट करना चाहते हैं एनरोलिंग वो डेफिनेटली कर सकते हैं इसके अंदर। और क्लासेस वगैरह gst कोई और टीचर पढ़ाएंगे। gst का मैं बता देता हूं कौन से टीचर पढ़ाएंगे सर, ये पढ़ाएंगे आपको सीए कुशल सिंह, ठीक है। और एफओआई जैसे, क्योंकि एफओआई बहुत सारा पार्ट जो है ना ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एडवांस वर्जन है, एफओआई में फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एडवांस। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का आप सभी ने एग्जाम दिया और आप सभी का कैसे एग्जाम दिया मेरे से बेहतर आप जानते हो। तो एफओआई मैं पढ़ाऊंगा आपको, लेकिन इस बार कुछ लिमिटेड स्टूडेंट रहेंगे, ठीक है ना। एफओआई मैं पढ़ाऊंगा, कुछ लिमिटेड स्टूडेंट रखेंगे, मतलब बहुत ज्यादा नहीं ले रहे। उसी के अकॉर्डिंग अभी इनिशियली जैसे कि हमारा जो ये प्राइस है, पिछली बार काफी दिक्कत हुई थी तो हमने थोड़ा सा प्राइस कॉस्ट को देखते हुए इंक्रीज किया है, दैट इज हमने 650 का प्राइस रखा है। लेकिन अभी अर्लियर जो बच्चा खरीदना चाहता है उसको ये प्राइस 500 का पड़ेगा। सर अब दूसरे बच्चे जो यूट्यूब पे देख रहे होंगे, सर हमारे लिए कब आएगा?
ये बिल्कुल फ्रेश रिकॉर्डिंग है, एफवाई पुरानी कोई रिकॉर्डिंग नहीं है। gst हर साल चेंज हो जाता है तो यूट्यूब पे आने में थोड़ा डिले रहेगा। मैं पहले क्लियर कर दूं क्योंकि जितने बच्चे मेरे से छः सेमेस्टर से जुड़े हुए हैं वो ये भी मान के बैठे होंगे कि सर ये सब्जेक्ट भी तो हो ही जाएगा, चलो यूट्यूब पे। लेकिन अगर मैंने पहले आपको अवेयर नहीं किया और लास्ट में मैं बताऊं तो फिर वो एक मेरी तरफ से देखा जाए तो एथिकल चीज़ें नहीं है लास्ट में बताना। तो मैं पहले बता दूं कि ये जो है बैच स्टार्ट इसका 27 तारीख से हो जाएगा अप्रॉक्स, 27 जनवरी से, 26 को छुट्टी है, 27 जनवरी से इसका बैच स्टार्ट हो जाएगा, दोनों का लाइव रहेगा सारा का सारा। टाइमिंग जो है वो आपका ये 7 बजे रहेगा, इसका 7 बजे रखने वाले हैं, सेवन ओ क्लॉक, ठीक है ना। इस बैच का टाइमिंग सेवन ओ क्लॉक रहेगा। और सर कब रहेगा? सर टीटीएस में रहेगा, ओके। और जो gst रहेगा इसका अभी टाइमिंग फिक्स नहीं हुआ है, ये आ, मतलब 8 बजे रात को भी हो सकता है ऑल्टरनेट डेज पे, या फिर मॉर्निंग में भी, जो भी अब इसका टाइम डिसाइड नहीं है। दोनों में कोई भी आपका रिकॉर्डिंग नहीं है। gst में पुराने रिकॉर्डिंग वीडियो डाल देंगे फोल्डर में, जो बच्चा ओवरव्यू लेना चाहता है, बट मैं तो सजेस्ट करूंगा भाई नई जब स्टार्टिंग से पढ़ रहे हो तो डोंट नीड के ये। इसके अंदर जो हम एफओआई करेंगे, बहुत बच्चों के इंटरनल होते हैं तो इंटरनल के अकॉर्डिंग हमारी कोशिश रहेगी कि फास्ट फास्ट कराया जाए। सर एफओआई हमारे किस काम, gst देखो मुझे बताने की ज़्यादा जरूरत नहीं, आप इनकम टैक्स पढ़ चुके हो कि gst किस काम आएगा। fundamental of investment, जो स्टूडेंट अपना करियर बनाना चाहते हैं एनालिसिस रिसर्च के अंदर, आपने कोर्स का नाम सुना होगा that is C F A, C F A, C F A के अंदर यानी आप एक एनालिसिस बनना चाहते हो और चाहे आप इन्वेस्टमेंट में, स्टॉक मार्केट में, इन सभी से रिलेटेड, तो इसी से रिलेटेड आपको यहाँ पे एजुकेट किया जाता है। अपने आप में एक बहुत अच्छा सब्जेक्ट है ये। और ये फर्दर आप अगर हाई क्वालिफिकेशन करते हो आगे, लाइक आपने आगे स्टार्ट किया एमबीए, या फिर आपने चार्टेड फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टार्ट किया आपने, या फिर कोई भी आप इंटरनेशनल कोर्स करना चाहते हो इन फ्यूचर, आपका मन बन गया तो ये। अब मैं बताऊं कि अभी से आप ना जो भी सोचोगे, कुछ तो सोचते नहीं है जनरली बहुत सारे स्टूडेंट, कभी करना क्या है वो ऑटोमेटिकली नीड्स जब पड़ती है तो हमें करना पड़ता है और उस टाइम प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं। तो इस बार वो गलती मत करो, मैं हर बार याद दिलाता हूं, लेकिन अगर आप समझ गए हो कि एफएम के अंदर आपकी हालात क्या थी, फटाफट से फटाफट से सर जल्दी करना है। हमने कोर्स काफ़ी सारे बच्चे पूछ रहे थे, मैंने बोला चलो स्टूडेंट को एनरोल कर दो, और इसमें ज़्यादा स्टूडेंट हम नहीं लेंगे क्योंकि फिर डाउट के इशू आ जाते हैं, या फिर फिर वहाँ पे फिर सर्वर का इशू इस बार आ गया था, तो उसी के अकॉर्डिंग स्टूडेंट होंगे। तो पहले प्री बुकिंग है, जितने बच्चे बुक हो जाएंगे उसके बाद कुछ दिनों तक एडमिशन बंद रख देंगे। जो क्लासेस लाइव से होगी, फर्स्ट क्लासेस बिल्कुल स्टार्टिंग से होगी, जो बच्चा बाद में आएगा अगर बैचेस ओपन रहे तो उसको सारी रिकॉर्डेड ही देखनी पड़ेगी, उसके लिए लाइव नहीं होगा। और बाद में जो बच्चा आएगा उसका डाउट सिर्फ और सिर्फ लाइव सेशन में लिया जाएगा, अलग से कोई डाउट का नहीं दिया जाएगा, जो हम इस बार प्रोविजन सोच के बैठे हैं। सिलेबस पे थोड़ा नजर मार लेते हैं क्योंकि gst वाले सर का मैं इंट्रोडक्शन करवा दूँगा अभी। अभी वो थोड़ा सा आ, वर्क पे है तो उसको मैं बुला नहीं पाया उनको। तो एक यूनिट वन है, इसमें ये वाला चैप्टर और ये वाला चैप्टर पूरा थ्योरी है, ये चैप्टर प्रैक्टिकल है। देखो रिस्क रिटर्न एनालिसिस, बॉन्ड पे कैसे रिस्क होता है, इक्विटी पे कैसे रिस्क होता है, फंडामेंटल बॉन्ड का एनालिसिस, बॉन्ड का मतलब एक तरीके से भैया डिबेंचर को आप किस तरीके से एनालिसिस करोगे, बॉन्ड का वैल्यूएशन के। अब आपने देखा होगा कि मार्केट के अंदर आपने देखा होगा, अभी सिंपल सा एग्जांपल लूँ, आप सभी जानते हो डोम्स। डोम्स ने अपना फेस वैल्यू शेयर का था दस रुपए, लेकिन उसने अभी आ, कुछ मेरे ख्याल आ, काफी महँगा इशू किया, एक सौ कुछ रुपए का उसने इशू किया, एक वन सिक्सटी के अराउंड किया। तो भैया दस वाले शेयर का कैसे उसने डिसाइड किया कि एक सौ साठ रुपए मार्केट में प्राइस, कितना प्रीमियम होना चाहिए, ये सारी चीजें बातें। इसके बाद करेंगे टेक्निकल एनालिसिस कि भाई आप आ, हाँ, कै, कैसे पता करो कि इस शेयर का प्राइस कितना जाने वाला है। आपने यूट्यूब वगैरह पे देखा होगा वो सब, तो मान के चलता हूँ कि बहुत सारे ऐसे भी यूट्यूब पे होंगे जो कि पढ़े लिखे हैं, और बहुत सारे तो बस ऐसे ही है कि दो कंप्यूटर लगाया है चार स्क्रीन पे, लेकिन उनको एक्चुअल ये भी नहीं पता कि होता क्या है। इनका एक एग्जाम अलग से भी होता है एन सी एफ एम, जो कि आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड होता है। तो अगर ये सारी चीजें पढ़ लेते हो तो वो सर्टिफिकेट भी ले लोगे, तो कई बार आपको बेनिफिट मिलता है, बैंकिंग के अंदर जल्दी जॉब मिल जाती है उसमें। पोर्टफोलियो एनालिसिस के आप पोर्टफोलियो कैसे बनाते हो, पोर्टफोलियो सिलेक्शन कैसे करना है आपको, म्यूचुअल फंड सिखाया जाएगा। यानी ये सारी चीजें वो है जो कि आपके डे टू डे लाइफ के अंदर, रियल लाइफ के अंदर ये चीजें कोई अगर बोलता है ये चीजें मैंने नहीं सुना म्यूचुअल फंड, बस सुना है, कुछ चीजें ऐसे सुना है ना कि म्यूचुअल फंड है, लेकिन है क्या एक्चुअल में ये नहीं है। तो मान के चलो ये इतना अच्छा सब्जेक्ट डाला हुआ है, और शायद एनईपी में मैंने ढूंढा, पता नहीं किस सेमेस्टर में आएगा, एनईपी वाले बच्चों को तो शायद पढ़ने का मौका भी नहीं मिलेगा, लेकिन एक बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है जो कि आपको करना चाहिए। अब जिन बच्चों का यहाँ पे कुछ डाउट आ सकता है कि सर हमने पहले तो कोई और सब्जेक्ट ले लिया, देखो आ, इसके जगह पे ये चूज कर लिया, तो उसमें कोई फर्क नहीं है, आप अभी भी जाके चेंज करा के कर सकते हो। क्लासेस मैंने बता दिया आपको, ये सारे सब्जेक्ट हैं। सेबी के क्या गाइडलाइंस होते हैं इसके अंदर, जैसे कि आपने बहुत सारी चीजें, यानी टोटल के टोटल हम बात करें तो इसमें एनालिसिस करेंगे हम स्टॉक मार्केट। तो जो बच्चे स्टॉक मार्केट के इंटरेस्टेड हैं वो तो करेंगे ही। करने का क्या तरीका रहेगा, मैं स्क्रीन पे आपको रियल स्टॉक को भी दिखाऊँगा और उसके साथ पूरा प्रैक्टिकल करने वाले हैं। सर बुक कौन सा लेना है इसके लिए? बुक अगेन लेना है आपको इसका, आज मैं रुक जाता हूं, दो बुक इसके लिए मार्केट में अवेलेबल है, एक आरपी रस्तोगी और दूसरा है आपका विनीता, विनीता त्रिपाठी।
ठीक है, ये दो बुक बेसिकली दिल्ली यूनिवर्सिटी वाले बच्चों के लिए फॉलो किए जाते हैं, और भी बहुत सारे राइटर हैं लेकिन दो। लेकिन इसमें से कौन सा अभी लेना है और कौन सा अभी नहीं लेना, वो चीजें मैं दोनों बुक को एक बार एनालिसिस कर लेता हूँ कि आपके लिए कौन सा और कैसे आएगा। टेन ईयर आपने लेना ही लेना, जैसे देखिए टेन ईयर, इस टेन ईयर के अंदर भी मैं एनालिसिस करके कुछ चीजें चेंज करूँगा कि पेपर कैसे आता है। सर एक क्वेश्चन वही एफएम वाला सिनेरियो रहेगा, प्रैक्टिकल उसी रेशो में रहेगा, इसके अंदर प्रैक्टिकल ज्यादा आएँगे और थोड़ा बहुत स्टैटिक्स का भी रोल आने वाला है इसके अंदर। तो अगर आपने स्टैटिक्स पढ़ा है पहले कभी भी तो वहां पे आप यूज करोगे। तो बस आपको यही अनाउंसमेंट देना था, तो होपफुली आप समझ गए होंगे। तो आप फटाफट से जाके एनरोल कर सकते हैं। प्राइसिंग वगैरह मैंने सब चीजें बता दी है, डिस्क्रिप्शन में नंबर और कोर्स का लिंक कम्युनिकेट करके आप चीजों को स्टार्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much, और फिर हम क्लास के अंदर ही जनरली मिलने वाले हैं। चलिए।